मामी मेरी चांस आ गई ठीक है बेटा तो तुम्हें कौन से सिम्बल्स मिले हैं स्क्वेर ट्राइंगल और एक सर्कल जैसे दिखने वाला शेप पर ये सर्कल नहीं है ओवल उसे ओवल कहते हैं चलो अब अच्छे से इन शेप्स को याद कहलो बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने प्राक्टिस की थी बहुत अच्छे मिल्की बटा ध्यान रहीं कि तुम्हें ऐसे ही हमेशा उन शेप्स को याद रटना पड़ेगा जो तुम्हें याद करने को दिया जाएगा ठीक है पर क्या होगा अगर मैंने इसे गलत कर दिया तो अगर ऐसा हुआ तो तुम अपनी आदाश खोद होगी ममी मैं घर आ गई तुम कौन हो और तुम अंदर कैसे आई ममी रिलाक्स ये मैं हूँ मिन्की आपकी बेटी येरी कोई बेटी नहीं है मुझसे दूर हो ममी क्या आप मेमरी गेम में हार गई है ये मेमरी गेम क्या है चिंता मत करो हम तुमारी ममी का अच्छे से ख्याल रखेंगे और तुम जब चाहो जितनी बाट चाहो उनसे मिलने हाँ आ सकती हो बस तुम उनको पिछली किसी भी बात से याद नहीं रहोगी पर वो तुम्हें फ्यूचर में जान सकती है मिंकी तुमारी मॉम कैसी है बस उतनी अच्छी जितना अच्छा कोई अपनी आदाश कोने के बात हो सकता है हाँ? क्या हुआ? मेरा मेमरी गेम ये बहुत बड़ा है स्क्वेर, ट्राइंगल, ओवल, स्क्वेर कमान मिंकी तुम ये कर सकती हो स्क्वेर, ट्राइंगल, ओवल, स्क्वेर, ओवल, स्क्वेर, ओवल, स्टार, रेक्टैंगल हाँ, मैंने इससे पास कर लिया गुच जोब मिंकी मुझे पाता था कि तुम ये कर लोगी पर मुझे आज से पहले इतना नंबर टेस्ट कभी नहीं मिला मैंने सुना है कि इस साल वो लोग इस गेम को दस गुना जादा टफ कर रहे है पर क्यों? क्योंकि गवर्न्मेंट को लगता है कि हमारा ब्रेन लेजी होता जा रहा है और ये बस उनका एक तरीका है हमारे लोगों को स्मार्ट बनाने का वो दिन दूर नहीं है जब उनके खुद के वोकस की आदाश चल जाए है क्योंकि ये गेम बहुत हार्ड है सुट सुमने सोटो छोड़ो मुझे हाँ? ये सुटिय मैम को क्या हुआ? जरूर वो मेमरी गेम में पास नहीं हो पाई होंगी हाई मॉम मुझे पता है कि मैं आपको याद नहीं हूँ पर मैं आपकी बेटी हूँ और मैं आपके लिए वनीरा शेक लाए हूँ क्योंकि मुझे पता है कि ये आपको फेवरिट है आपको याद है कि आपको फेवरिट है? क्या आपकी आधाश वापस आ रही है? नहीं नहीं सॉरी मैंने तो बस कैस किया कि तुम इसके बाद क्या बोलने वाली हो तो मैंने वही बोल दिया ओ कोई बात नहीं अब तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए मैं यहाँ नहीं रह सकती नहीं नर्स उन्हें थोड़ा वक्त दो वो तुमसे घुल मिल जाएंगी उनके लिए पे तुम्हें याद न रखना उतना ही मुश्किल है जितना तुम्हारे लिए हाँ पर मुझे लगा क्योने चीज़े याद है स्क्वेर, सर्कल, ट्राइंगल, स्टार मेमरी केम? हाँ, और मुझे लगता है कि मैंने सही गेस किया है हाला कि मुझे इस बार सिंबल्स मिले थे याद करने के लिए बारा? ये तो हाथ से बाहर निकलते जा रहा है रोजी, तुम कहां जा रही हो? रोजी, तुम कौन हो? और ये रोजी कौन है? तुम हो रोजी, चलो मुझे पताओ, कमाउन, तुम मजाग कर रही हो ना रोजी, कमाउन, मैं तुम्हें भी ने खूँ सकती डॉन्ट टैच मी, हटो यहां से हे, मैंने सुना कि रोजी के साथ क्या हुआ, I'm really sorry, मुझे पता है कि तुम दोरों कितने close थे हम, मुझे तु यह समझने आता कि यह memory के मिटना लंबा क्यों हो रहा है और तु और यह मितना time भी नहीं देते कि हम टाइम रहते सियाद कर सकें या फिर तुम बेवकोफ हो, excuse me यह test इतना भी मुश्किल नहीं है अगर तुम smart हो इसका smart होने से क्या लेना देना है मैं शर्ट लगा सकती हूँ, जब तुम यह test मिलता होगा तब तुम इसे ऐसे याद करती होगी square, oval, circle तुमारा अपरे इन तब जाद आची से प्रोसेस करेगा अगर तुम उन symbols के name के shortcut स्याद रखो जैसे की square का s, circle का c, oval का o और star का st और ऐसे तुम इनको असानी से याद रख सकोगी क्योंकि shortcut को याद रखना अकसर easy होता है यार ये strategy तो बहुत सही है हाँ, इतना लबा मैं कैसे याद कर पाऊंगी r, o, c, o, r हाँ, मैं ऐसे काभी कम लीट नहीं कर पाऊंगी rectangle, oval, circle, oval, rectangle, triangle, oval, star, square, square, rectangle, circle, triangle ओ, hello, तुम अपनी class में क्यों नहीं हो class? ओ, तुम memory game में हार गई हो है ना memory game? जलते से कोई memory team को यहाँ बिलाओ हम एक और मिल गई है तुम अपने mom के साथ एक ही room में रहोगी तुम भी उनको याद नहीं हो, पर हो सकता है कि तुम दोनों की bonding हो जाए तुम्हारा नाम Minky है और इसमें तुम्हारे पास के बारे में सारी important information है तुम्हें अभी भी लिखना पढ़ना आता होगा हाई, मेरा नाम Minky है और उन लोगे ने कहा है कि आप मेरी mom है और आपने भी अपनी आदाश खो दिये हाँ, उन लोगे ने मुझसे भी यही कहा है बेटा, बेटा ये मैं हूँ तुम्हारी mom मेरी प्यारी बेटी, प्लीज कहदो कि मैं तुम्हें यहाद हूँ क्या मैं आपको यहाद हूँ? हाँ बेटा, मेरी याद आश कभी गई ही नहीं थी उस memory wipe ने मुझे में कोई असर नहीं किया था मुझे समझ नहीं आता, अगर आपकी memory कभी गई ही नहीं थी तो आप memory care में क्यों है? बेटा, मैं यहाद मिशन पर हूँ, मैं उस तरीका को दूरने के कोशिश कर रही हूँ जिससे मैं सब की memory वापस ला सकती हूँ पर अगर कोई ऐसा तरीका होता तो क्या government हमारी memory को खुद restore नहीं कर देती? नहीं, क्योंकि government को हम सब को उनके control में रखना है तुम इतनी रात तक चागी हूए हो, क्या सब ठीक है? हाँ, मैं बस सोनी पा रही हूँ हमारे पास ऐसे बहुत सारे extra room खा लिये, क्या तुमें एक room चाहिए? no, no, it's okay, मैं बस सोनी चाहरी हूँ ओके, good night knock knock ladies, देखो, तुम दोने से मिलने कौन आया है? हाई बेटा, ये मैं हूँ, तुम्हारा पापा हाई हाई स्वीटी, मुझे पता है कि मैं तुम्हें याद नहीं हूँ, पर मैं तुम्हारा husband हूँ अच्छा, पर रात से बहले तो तुम मुझे से मिलने हाँ, कभी नहीं आये मुझे पता है, मैं बहुत बीजी था, I'm really sorry सच कहूं तो मुझे सोच के बहुत अजीब लग रहाता कि अब मैं तुम्हें याद नहीं हूँ पर अब मैं तुम्हें घर ले जाने आया हूँ घर? मैं अभी घर नहीं आ सकती इनके पास बैट्स की कमी हो गई है, मैंने तुम से कहा ना कि मेरे साथ चलो पर कल रात को तो उन्होंने मुझे से कहा था कि उनके पास एक्ट्रा बैट्स हैं आपर वो, आज सुबह उनके पास बहुत जादा पेशन्स आ गए है हनी, अपना समान पैक करो, मैं कार लेकर आता हूँ ठीक है, तो मैं अपना समान पैक कर लेती हूँ सोरी बेटा, पर तुम्हें अभी यहाँ कुछ और दिन रहना पड़ेगा अभी मैं सिर्फ तुमारी मम्मी को ले जाने आया हूँ सम्मारी मम पैर क्या है, आको यहाँ कर दो वियुक्त acquire नहीं ये इसे इन लोगों को पता चला इन लोगन के मेरी सिस्तर को तुरंद मार दिया मुझे अभी भी नहीं पता कि इन लोगे ने अंसा क्यों किया बस मुझे इतना पता है कि इस वक्त मेरा उस आदमी के साथ जाना ही ज़्यादा सेफ है मॉम लेक है तो क्या तुम ले अपना सारा समान टैक कर लिया हाँ हाँ भाई बेटा अपना ख्याल रखना हम लगता है तुमारी ममी तुमें छोड़के चली गई है मुझे या और कितने दिन आरना होगा बैस कुछ दिन और जब तक तुम इस मेमरी लॉस से उभर न जाओ नहीं क्या इस बात का कोई सेंस है तुम लोग हमारी मेमरी को रिस्टोर क्यों नहीं कर देते बात हुए है कि तुम लोग चाहती ही नहीं हो कि हमारी मेमरी वापस आए हमारे पास एक रड़ फ्लाग है सोचा प्यारे मिंकी तुमें सोकर बेटर फेल होगा वो बहुत चाहती है वो यहां अंट्रेस नहीं कर पाएगी कुछे तो रखता है कि यह सब इसके दिमार उसकी मौम ने भराए पर हमें यह नहीं बता है कि उसकी मौम को कुछ याद है कि नहीं वो काल्ला के साथ बिना किसे सवाल जवाब के चली गई अगर उसे कुछ याद होता तो वो उसके साथ कभी नहीं जाती क्योंकि वो उसका husband है यह नहीं मैं तुम्हें पूरे यकीन के साथ बता रही हूँ उसकी mom को सब याद है मैंने उसे control room के पास भी टहलते हुए देखा था वो almost अपकी memory reset करने वाली थी तुम बोलती रहो क्योंकि हम में से कोई भी तुम्हारी स्टोरी पर यखिन नहीं कर सकता तुम कहना के चाती हो कुछ नहीं अच्छ तुम उट गई क्या तुम्हें कुछ चाहिए मुझे भूक लगी है ठीक है हम तुम्हारी ले कुछ खाने को लेकर आते है मुझे उस कंट्रोल रूम को धूरना होगा आधी रात हो गई आप तक तो सब सो गए होंगे आखिर वो बटन है कौनचा कोई आ रहा है अब तुम्हें कई काम से वान बेटा क्या तुमने उसे reset किया वाला बेटा क्या तुम ठीको हाँ सब रापस आ रहा है मुझे सब यहाद आ गया अब हमें यहां से बहार निकलना होगा इससे पहले कि कोई यहां आ जाए और उसे पता चल जाए कि हम ही है वो जिसने सब की memory reset किया विंकी रोजी क्या तुम यखिन करोगे किसे ने memory game को reset कर दिया नहीं मैं तो असा सोच भी ने सकती बर थांग उटने इसके उसन ऐसा कर दिया राइट